हेलो फ्रेंट्स नमस्कार मैं शरचन अपने चैनल में आप सभी का स्वागत और अभिननन्न करता हूं आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मौथारगन पर सरगम कैसे वजाई जाती है और थोड़ा मौथारगन के बारे में थोड़ा जानकारी देतूं आपको कि महतारगन बेशिकली एक यह only instrument है इसका मतलब क्या होगग के संसभोंकनी और संसकंपीज नी इसमें थो कना और कीजना है उकने और खीज ने से इसके अनका जो रीड बनी होती है वह वाइबरेट करते हैं और साॉड़ेट होती है छी कैं और मेरे पास यह मौतरगन है हीरो हार्मोनिका इसमें यह 24 खाने है अगर 88 खाने में उतको डिवाइड कर दे तो यह 3 सब्तक बन जाते हैं पहले 8 खाने मंदर सब्तक यानि मोटी और भारी आवाज इसको लोवर आक्टेव कहते हैं बीच के आठखाने मदर सब्तक या मिडिल आक्टेव जो नॉर्मल आवाज होती है उपर के आठखाने तार सब्तक या हायर आक्टेव जिसमें थोड़ी ऊची आवाज होती है पकली आवाज होती है जैसे यह आपका मंदर सब्तक होगे नीची की आवाज यह मद्द सब्तक हो गया बीच की आवाज यह तारसब्तक हो गया यह ऊपर की आवाज अब आपको सर्ग में बजाना कैसे है इसका मैंने की चार्ट बना दिया है इसको चार्ट को आप देख लें इसको मैंने लिग दिया इसके उपर इसमें आप मंदर सब्दक मंदर सब्दक और तारव सब्दक में कैसे कैसे बजाएंगे len इसमें जो तीर करे निशान ऊपर की तरफ बनना हुआ है उसका मार्ला जो तीर का डियरेक्शन नीचे तरफ उसका में खीचना है मैंने हर उसमें लिख दिया है कि किस खाने में फूकना है किस खाने में खीजना है ठीक है तो यह आपका सर्गम इस तरह से बच जाएगा अब मैं आपको बजा के दिखा देता उसके प्रैक्टिस कर लेंगा आपको सर्गम बजाना आ जाएगा अब जैसे में क्या है कि मंद सब तक भे हम तीसरे खाने से शुरुआत करते हैं सामारा तीसरे खाने में तो पहला दूसरा तीसरा तीसरा तीसरे खाने में खुकिए और मुग को हलका से पीछे करके ऊपर खीचिए तो सारे हो जाएगा दूसरे खाने में तीसरे खाने में खुका और हलका से पीछे करके खीचा तो सारे हो गया दूसरे खाने में ठीक उसके बाद चौथे खाने में खूंका और तीसरे खाने में खीचा तो गामा हो जाएगा क्या क्यों हुआ तीसरे में खूंका और दूसरे में खीचा उसके बाद चौथे में खूंका तीसरे में खीचा गामा हो गया थे छटे खाने में फूका पाँ हो गया पाच्वे खाने में खीचा धाओ हो गया शाथ्वे खाने में खीचा अठ्रे खाने में फूका ऐसी वापस आगे कि अब मध्य सब्तक में नवे खाने से ले लीजे नवा खाना कहा प्यारा है इसका इधा से किन लेंगे इसके नवा खाना ठीक तो यह हमारा एक एक दो ती चार पांग छे साथ आठ नौ यह हमारा दमखाना आया ठीक है तो नवे खाने में हमने फूका और नवे खाने में खीचा तो क्योंकर सारे ग्यार में खाने में फूका ग्यार में खीचा तो गामा ठीक तेरे में खाने में फूका पा च्वाद में खाने में खीचा धा पंद में खाने में खीचा और पंद में खाने में खीचा और पंद में फूका सा त्रीक यह मज़े सब्ता वो गया अब तार सब्ता करें यहीं लिग दिया अंद्रेवे खाने फोका पंद्रमा खाने खान प्यारा हमारा एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा यह आया पंद्रमा खाना आपका यहां पर ठीक है हमस्ता करें ता नौ दीष स्वागर प्रें हमस्तु कि और प्रभर अरा कहली कि आम सब्सुनरों कि लुए और सत्रा में थे ताशी में थे आम सांट दिदे शेखन गाहरा स्वां स्वा एक आओ द्भर, कर धकाते निकास तूम्त प्वाइबज बात्यार निक्टि प्रमा ऐ ठीक ताड़ सब्तक गें थे सें मैंने आपको चार्ड भी दिख्या दियाु आप फिर से दिख लिए इस चार्ड मैंने आप पूरण लिग दिया ऐ है। टिक है किस caf घृत कहां पर छया खाने में कैसे घीचना तो आप इसको देखके बजा सकते हैं आप इसमें बजाने में दो तिन चीज आपको ध्यान रखनी है इसको बजाने में क्या आता है यह रगलपता ऐसे ऐसे करके तो अगर आपको मौश्राजर लगा लेंगे तो यह आसानी से करेगा और आपको किसी तब्यका का यह जलन महसूस नहीं होगी वर्ना कि होगे अलका सा छिल सा जाता है और जलन महसूस होने लगती है तो मौश्राजर लगा लिए और आपको जलन का अहसास नहीं हो यह अपना आराम से स्लाइड करता रहा ऐसे ऐसे तीक और क्योंकि सांस का इस्ट्रूमेंट है तो इसको देर तक खीजने यादा दोने आपके होनी चाहिए अब जितनी देर तक इसको फूख सकते हूँ कम से कम एक दो चार एक दो तीन चार एक दो तीन चार ऐसे करके देखी जैसे हमने फूखा ये ये ना अब खीजा अब किती देर तक खीज सकते हूँ आपको भी डिपेंट करते हैं पूरी साथ आपने भार ली और अब खीजा जितनी देर तक आप सांस खीच लें सांस फूख लें इसका कंट्रोल आपका अच्छा हो जाएगा तो आप गाने बहुत आराम से बजा लेंगे किसी किसी गाने में लगता फूंकना होता है किसी किसी गाने में लगता खीचना होता है और विसे मौथारगन तीन तरह के होते हैं तो यह 24 खाने का हो गया एक 10 खाने का भी आता है एक स्केल चेंजर भी आता है इसमें यह बटन ऐसा लगा हो तो उसको दबा देंगे तो यह चेंज हो पाघन से हैं बहुत सारे गाने बजा लेंगे कुछ गाने ऐसे हो सकते हैं कभी-कभी जो आपको दिक्कतिन क्योंकि इसमें कॉमली स्वारा को कहें नहीं मिलेंगे वह परशानी किसी कि गाने में आप इसको ऊसकता साल लेगिन में बहुत सारे अपने गानाना चान हुँ विडियो हार्मोनियम, इस्पानिश गिटार, मौथ आरगन और वोकल सिंगी में सिखाता हूँ आपको जो भी जानकारी चाहिए उससे कमेंट सेक्षेन ने पूछ लीजेगा मैं आपको एक्स्प्लेन कर दूँगा और मेरे चैनल को अगर आप पहली बाद जोड़ रहा हूँ इसको सब्सक्राइब कर लीजेगा, लाइक कर दीजेगा, शेयर कर दीजेगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजेगा ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको आराम से घर बैठे बैठे मिलते रहे मैंने अपने चैनल में बहुत सारी वीडियो डाल रखे इस्पैनेश गिटार के, हार्मोनियम के, मौत हरगन के, वोकर सिंगिंग के तो आप वहां से भी बहुत सारी चीज़ देख सकते हैं और बाकि आपको कोई जानकारी हो तो कमेंट सेक्षेन मुझस से पूछ लिएगा मैं आपको आश्क्लेन कर दूँगा आपने मेरा वीडियो अंत्त्रक बहुत जहां से देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी है तब तक लिए आग्या दीजे धन्यवाद हमस्क्राइब